Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक जबरदस्त वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर और हम सबकी चहेती पत्रकार Arzoo kazmi जी और उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Dr Ishtiaq Ahmed और राकेश वैद जी। और Dr Ishtiaq Ahmed की अगर मैं बात करूं तो वो पाकिस्तानी मूल के प्रोफेसर हैं और आजकल वो भारत में हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी जहां पे ये तीनों बात करेंगे भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पे। तो आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और जबरदस्त वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
हमारे साथ हैं जी Dr Ishtiaq Ahmed साहब और उनके साथ हैं राकेश वैद साहब। बहुत शुक्रिया कि आप लोग आए आज। Thank you so much.
Thank you.
बहुत बहुत मेहरबानी इनवाइट करने की Arzoo, thank you so much.
और thank you so much sir. और अ, अभी इस वक्त तो डॉक्टर साहब तो इंडिया में ही हैं और if I am not wrong Rakesh sir के घर पे हैं शायद। तो सर कैसा जा रहा है आपका विजिट और क्या-क्या अभी तक आपने किया?
जी जी, मैं देखें, अब इनके यहाँ साथ बैठे हुए तारीफ करना कुछ मुझे अजीब सा लगता है। इतना घर का माहौल शायद कहीं और ना मुझे मिलता हो जो मुझे यहाँ मिलता है। He is taking absolutely fantastic care of me and Maliha. और यहाँ पे और भी मेरी टॉक्स भी हुई हैं, तो it's been a full plate for me every day.
बिल्कुल, लेकिन आपकी क्या एक्टिविटीज हैं इस बार जो आप भारत गए हैं, तो यकीनन कुछ ना कुछ इवेंट वगैरह कोई होगा जिसके लिए आप गए हैं?
जी जी बिल्कुल इवेंट्स हुए हैं। देखें ना, चौदह फरवरी को मेरी जो जिन्ना पे किताब है अंग्रेजी में, उसका हिंदी तर्जमा जो है वहाँ पे लॉन्च किया गया दिल्ली वर्ल्ड बुक फेयर पे, तो ये बहुत बड़ा इवेंट था। उसके बाद हमारी टॉक्स मेरी कई हुई हैं। अभी कल मेरी टॉक हुई थी Centre for Social and Economic Progress, और इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी रिटायर्ड जो हैं शिव शंकर मेनन, वो he was in conversation with me, और वहाँ पे कई सीनियर जो हैं ब्यूरोक्रेट्स और डिप्लोमेट्स वो भी लोग आए हुए थे, और जो यंग रिसर्चर्स जो साउथ एशिया पे, इंडिया पाकिस्तान पे काम करते हैं। एक कल ये हुआ। आज मैं जेएनयू में, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में मेरा डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस में लेक्चर था, और तेईस तारीख को यहाँ पे एक सबसे प्रेस्टिजियस जो जगह है वो है इंडिया इंटरनेशनल सेंटर, वहाँ पे मेरी टॉक है on India Pakistan relations, the quest for peace. और चौबीस तारीख को यहाँ पे वो जो थे श्याम एक्टर उनकी फैमिली जो हिंदुस्तान में है, वो बुक लॉन्च कर रहे हैं श्याम की याद में।
हम्म।
तो इसमें मेरा एक चैप्टर भी है और मैंने श्याम के मुतालिक पाकिस्तानी अखबारों में जब लिखा तो इस तरह मेरा उनके साथ ताल्लुक़ बना। आपको शायद ये भी बताना ज़रूरी है कि उनकी बेटी सायरा काज़मी है जो पाकिस्तान की एक ये टेलीविज़न आर्टिस्ट है और एक
आर्टिस्ट नहीं है सर, वो डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं।
अब डायरेक्टर प्रोड्यूसर हो गई हैं, ठीक है।
जी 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 बिल्कुल।
उनकी बेटी है एक्चुअली श्याम की।
जी। बिल्कुल, नहीं शुरू में शायद उन्होंने थोड़ा बहुत काम भी किया है एज एन एक्ट्रेस भी, लेकिन ज़्यादा वो प्रोड्यूसर के तौर पे बहुत फेमस है यहाँ पे और उनके हस्बैंड राहत काज़मी।
राहत काज़मी साहब, जी जी जी।
आ, जी बिल्कुल। लेकिन अगर अगर मैं राकेश भाई साहब आपकी तरफ आऊँ, आपका पाकिस्तान भी चक्कर लगता रहता है, रिसेंटली भी जो है वो आप आए थे, आ, कुछ टेनिस मैच थे उसके सिलसिले में, यहाँ पे माहौल चल रहा था इलेक्शन का, किसी तरीके से इलेक्शन भी हो गया, रिजल्ट भी आ गया, इस वक्त गवर्नमेंट भी अजीब गरीब एक बन गई है, जैसे कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ जो है वो प्राइम मिनिस्टर होंगे और उनके साथ जरदारी साहब को प्रेसिडेंट बताया गया है। क्या माहौल देखा आपने यहाँ पे इलेक्शन का और आपको क्या लगता है कि ये ये सही हो रहा है, ये रिजल्ट जो निकले?
अच्छा, पहले तो जहाँ पे मैं बैठा हूँ वहां पे आ रहा इश्तियाक अहमद, और जहाँ पे इश्तियाक अहमद साहब बैठे हैं वहां कुछ नहीं आ रहा। <laughs> स्क्रीन पे
आप लोगों ने <laughs> इसका मैं कुछ नहीं कर सकती।
<laughs> नहीं, नहीं, इट्स ओके, मैं वैसे ही बोलूँ, मजाक कर रहा हूँ।
बिकॉज या तो आप लोग के दो फ्रेम्स होते ना तो तो कुछ हो पाता।
नहीं, नहीं, पाकिस्तान में इस समय यू नो विजिट बड़ा अच्छा था।
जी। हम्म।
साठ साल के बाद इंडिया मैच खेलने पाकिस्तान गया डेविस कप का, राउंड रॉबिन टूर्नामेंट है तो क्वालिफाइंग राउंड के लिए। और अच्छी बात यह रही कि हम सारे मैच जीत गए। We won the tournament four zero. एक तो वो खुशी का मौका रहा और उसमें सबसे अच्छी बात तो ये रही कि जो क्राउड था इस्लामाबाद में, that was very appreciated. Um, they were cheering Indian side, they were cheering Pakistan side, and they were applauding every good shot, every good uh, serve. तो वो तो बहुत अच्छे माहौल में मैच हुआ, एग्जाम्पलरी। इससे अच्छा ऑडियंस बहुत कम देखने को मिलता है। बाकी इलेक्शन का तो हमने देखा, पर मुझे वो इलेक्शन का वो बुखार जो होता है, वो जो एक फेस्टिवल होता है, वो मिसिंग लगा। वो मुझे पाकिस्तान में जब मैं लाहौर में लास्ट दो दिन रहा इलेक्शन से दो दिन पहले, तो वो गहमा गहमी आरज़ू नज़र नहीं आई, जो जो जिसे बोलते हैं इलेक्शन फीवर, वो मिसिंग था।
हम्म। जी।
हाँ।
रिजल्ट्स कैसे लगे आपको <laughs> उसके बाद जो रिजल्ट आए?
रिजल्ट तो ऐसे एक्सपेक्टेड थे मेरे को तो, अ, क्योंकि मैं जब स्ट्रीट में लोगों से बात करता था तो it was Imran Khan overwhelmingly, everybody is talking.
अच्छा।
मुझे तो खैर दस में से दो ही आदमी मिले होंगे those who were talking about the Noon League और People's Party. At least 80% the people that I spoke to, वो they were all talking of Imran Khan.
बिल्कुल, लेकिन अगर डॉक्टर साहब मैं आपसे पूछूं, क्या इस बार भी आर्मी और जो एजेंसीज हैं उनका रोल आपको लगता है इलेक्शन रिजल्ट्स में?
जाहिर है उनका रोल अगर ना होगा तो ना इलेक्शन वहां पे हो सकता है ना कुछ और हो सकता है। तो ये तो कांस्टेंट है ना पाकिस्तान में। अब उनका क्या रोल था, क्या उन्होंने इलेक्शन को रिग किया है या जैसे ये भी कहा जा रहा है कि जो ये केयर टेकर गवर्नमेंट है इसकी हरकतें हैं, किसी ने तो रिग किया है, इसमें कोई शक नहीं। और हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो इतनी पावरफुल है कि उसकी मौजूदगी तो हर सेक्टर में है। तो अब उन पे कितना इल्ज़ाम मुनासिब है कितना नहीं है, इतना ज़रूर है कि रिगिंग हुई है और वो एक आम अब लोगों की कॉन्शियसनेस का हिस्सा बन गया।
बिल्कुल ऐसा है, लेकिन डॉक्टर साहब आपको लगता है कि जो भी गवर्नमेंट आएगी, अभी शहबाज शरीफ साहब की आ रही है, भारत के साथ बात करने की कोशिश की जाएगी, ट्रेड करेंगे ये लोग या फिर वही नखरे और फिर वही सब कुछ होगा जो पहले होता रहा?
जैसे कि ये एक बड़ी कमज़ोर हुकूमत होगी जिसके सामने आईएमएफ की जो कंडीशनैलिटीज़ हैं वो उसको पूरा करने के लिए उनको बहुत कुछ सोचना पड़ेगा। इन हालात में अगर ये करेज दिखाएं शहबाज शरीफ कि इन सारी चीज़ों में पाकिस्तान का जो सत्यानाश हुआ है फाइनेंशियली ख़ास तौर पे, इकोनॉमिकली, उसमें इंडिया के साथ जो ट्रेड पे इन्होंने इमरान खान की आ, मिल के इन्होंने उसे रोका है, अगर उसको खोल दे तो शायद पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन बेहतर हो जाए। शहबाज शरीफ साहब में ये हिम्मत होगी कि वो इस किस्म का एक कोई कदम उठाएं? क्या उनकी कैबिनेट भी इसके साथ होगी? एंड अबव ऑल, क्या कोई भी ऐसी बात कर सकता है जब तक कि जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको एक्सेप्ट ना करे? This remains to be seen. लेकिन अगर Shehbaz Sharif wants Pakistan to have a break, तो इंडिया के साथ नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशन जो है ना, वो मैं एक एब्सोल्यूट कंडीशन समझता हूँ, वरना ये गाड़ी ऐसी चलती रहेगी।
बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन राकेश सर आप भी पाकिस्तान आए बीच में, मानी शंकर अय्यर साहब की न्यूज़ भी थी कि उन्होंने भी विजिट किया पाकिस्तान। स्पोर्ट्स वाले आते हैं जाते हैं और कई तरह के जो है आना जाना है, फिर आखिर टर्म्स हमारे ठीक क्यों नहीं होते? अगर पाकिस्तान की कोई चीज ऐसी है जिसे आप समझते हैं कि ठीक होना चाहिए तो वो क्या है, ताकि लोग जो है आराम से पोस्टल सर्विस भी खुले, लोग आए जाएं, इस किस्म की चीज होनी चाहिए।
देखिए आरज़ू, हिंदुस्तान का जो मौक़िफ़ है, Point of view है, बहुत क्लियर है। All trouble makers in Pakistan must be punished. अगर हम देखेंगे हाफिज सईद साहब घर में बैठ के अरेस्ट होते हैं तो सिंसियरिटी तो कहीं नज़र नहीं आ रही ना। अ, इंडिया भी अब पाकिस्तान से ट्रेड या रिलेशनशिप उस तरह से कीन नहीं है। That's what my feeling is. I am not government, but the mood in the public is that we want no relationship with Pakistan at any level right now. जब तक हमारे जितने कंसर्न्स जो हैं, our concern the only one, that is terrorism. और टेररिज्म की तरफ जितने भी लोग हैं, अजहर महमूद जैसे लोग, they should be हैंग्ड। आपको हिंदुस्तान का सम, जो है सेंटिमेंट समझना पड़ेगा। Mumbai attacks were the frontal attack on India, that was not a terror attack, that was a frontal attack on India. और उनके जो परपिट्रेटर्स हैं, वो जब तक वो ऐसे ऊपर ऊपर से गोगलों से मिट्टी हटाने वाली बात पे अगर वो होगा। और अभी देखो ना, लास्ट फेज पे इमरान खान साहब ने बहुत बड़ी गलती करी। 370 जो हमने यहाँ पे अपने कश्मीर में, कश्मीर तो हम एक्चुअली देखा जाए तो हमारा सारा का सारा ही outer accession belongs to India only, पर फिर भी जो अभी इंडिया के कंट्रोल में जो हमारा अपना कश्मीर है, उसमें हमने 370 एबॉलिश किया, तो उससे क्या फर्क पड़ा? वो तो हमारा कश्मीर है। हम इसमें 370 लेके आए हैं, 380 लगा दें या 480 लगा दें, उसके बेस पे इमरान खान साहब ने जो यू नो इम्पल्सिव होकर एम्बेसडर बुला लिए वापस, हाई कमिश्नर बुला लिए, ट्रेड बंद कर दी, ड्रग्स का जो पाकिस्तान में कितने लोग परेशान हुए, आपने टमाटर प्याज जिसकी वजह से आप चाइना से महंगा मंगा रहे थे। आई मीन इमरान खान साहब ने बड़ा इम्पल्सिव और इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर दिखाया।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी के सवाल और Dr Ishtiaq Ahmed के जवाब और खासकर राकेश वैद जी के एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे इन तीनों ने बात की भारत और पाकिस्तान के रिश्तों के बारे में और कैसे भारत और पाकिस्तान के रिश्ते बेहतर हो सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो पीपल टू पीपल कनेक्ट तो बहुत बढ़िया है, पर प्रॉब्लम है पॉलिटिकल। इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके इस लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहे। और इस वीडियो के बारे में जो भी आपके विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।